नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों आज आपके लिए लेकर आए हैं national means cum merit scholarship का एग्ज़ाम होता है, यानी कि NMMS का क्लास एट के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप NMMS का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं 2022 के अंदर, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो इस वीडियो को दोस्तों पूरा कंप्लीटली देखिएगा और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि दोस्तों आपको ऐसे ही NMMS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल सकें। तो देखिएगा दोस्तों, आपका जो पिछली क्लास के अंदर हमने देखिएगा मैट का सॉल्व किया था पेपर, और आज हम जो है सेट का स्कॉलरशिप एप्टीट्यूड टेस्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों आप जो है हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लें जो हमने NMMS के लिए बनाया है, उसकी लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और साथ ही में आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, ठीक है। टेलीग्राम चैनल की भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो देखिएगा यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो यहाँ पर देखिएगा NMMS का पेपर इस तरीके से आता है, NMMS national means cum merit scholarship exam 2022 के लिए। तो इसमें देखिएगा आपका सेट का पेपर आता है, मैट का, यानी हम बात कर रहे हैं सेट के पेपर के बारे में, सेट के पेपर यानी कि शैक्षिक क्षमता परीक्षण के बारे में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखिएगा मैं आपको बता दूं कि अगर आपने आपको अगर NMMS का ऑनलाइन टेस्ट देना है तो आपको गूगल पे लिखना है R N study Masala dot com, Google पे सर्च करना है R N study Masala dot com. जैसे यहाँ पर आप सर्च करोगे तो दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है, यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर आप सभी को मिलेगा दोस्तों NMMS के लिए ऑनलाइन टेस्ट। देखिएगा NMMS online test 2022, यहाँ पर जो है आपको देखिएगा साइंस के सभी प्रकार के टेस्ट आपको मिल जाएंगे, यानी कि ऑनलाइन मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं। यानी कि गूगल पे सर्च करना है R N study Masala dot com, जिसकी लिंक नीचे नीचे दे रखी है डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों टेस्ट दीजिएगा और अपनी तैयारी मजबूत कीजिए। तो देखिएगा यहाँ पर हम बात करते हैं, ये देखिएगा ये आपके जो इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए, यहाँ पर आप सभी हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए हैं। और साथ ही मैं पेपर का सॉल्यूशन भी लेकर आया हूँ, पेपर के आंसर की भी लेकर आया हूँ, जिससे कि आपको किसी भी दिक्कत नहीं होती। देखिएगा दोस्तों, which which of the following description in is true for describing fertilizer. यहाँ पर जो फर्टिलाइजर होते हैं क्या होते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा हिंदी में ही बता देता हूँ जिससे सभी विद्यार्थी समझ सकें। उर्वरक को वर्णित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वर्णन सही है? यानी कि उर्वरक जो होते हैं, यानी कि उर्वरक क्या होते हैं। उर्वरक दोस्तों हिंदी मीडियम वाले भी देख लीजिएगा, इंग्लिश मीडियम वाले भी देख लीजिएगा। यहाँ पर जो फर्टिलाइजर होते हैं यानी कि उर्वरक, देखिएगा उर्वरक क्या होते हैं, देखिएगा यहाँ पर बड़ी मात्रा में उपयोग किए जाना, जैविक प्रकृति के होते हैं, प्रदूषण का कारक नहीं है, या फिर कारखानों में उत्पादित होते हैं। देखिएगा यहाँ पर दो प्रकार, एक होती है खाद, ठीक है, और एक होते हैं दोस्तों उर्वरक। उर्वरक उर्वरक क्या होते हैं, देख खाद जो होती है ये तो क्या होती है, नेचुरल होती है, क्या होती है, खाद जो होती है वो प्राकृतिक रूप से होती है, नेचुरल होती है, और जो उर्वरक जो होते हैं वह बने जाते हैं। यानी भाई देखो अभी खेत में कोई खेती करता है तो उसका जो उपजाऊपन होता है, यानी कि उपजाऊ मिट्टी होती है, वह खाद डालने से उसकी जो फसल होती है वह उपजाऊ होती है, यानी अच्छी फसल होती है। किसके लिए होती है? खाद होती है ना, खाद से फसल अच्छी होती है। अब यहाँ पर जो उर्वरक होते हैं वो खाद की तरह काम करते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, ये यानी कि ये कारखानों में बनाए जाते हैं, ये प्राकृतिक नहीं होते, ये होते हैं कृत्रिम। उर्वरक जो होते हैं वह होते हैं कृत्रिम, ठीक है, आर्टिफिशियल होते हैं। तो यहाँ पर जो है ये जो है प्रोड्यूस कारखानों में उत्पादित होते हैं, यानी कि इनका जो उत्पादन होता है वह कारखानों में ये बनाए जाते हैं, यानी option D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हम क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। यहाँ
तो बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं तो घबराइए मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट्स है तो उसकी फोटो क्लिक करनी है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। यानी अब पूछिए अपने अनलिमिटेड डाउट्स कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से बारहवीं I T JEE NEET का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं I T JEE NEET की ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लेकर आए हैं रैंक वन। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट्स को भगाओ और टॉप रैंक ले आओ। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, संविधान के सिद्धांतों के अनुसार किसी विशेष मामले को प्रभावित करने के लिए राज्य के लिए प्रयास को कहते हैं। तो यहाँ पर जो इंटरवेंस करना होता है उसमें हस्तक्षेप करना होता है, option A is the correct answer. फिर यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर प्रश्न पूछा गया यदि three minus three m plus one multiply by minus three m घात पाँच और माइनस तीन सात तो दोस्तों एम की वैल्यू बताओ। तो यहाँ पर आपको एम का मान बताना, ये मैथ्स का क्वेश्चन है, गणित का प्रश्न है। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ये देखो ये नीचे वाला ये है ना, ये समान है, माइनस तीन है, यहाँ पर माइनस तीन है। तो जो गाते हैं ना दोस्तों, गाते, वह गाते क्या हो जाएगी, वह जुड़ जाएगी। क्या होती है गाते दोस्तों, जुड़ जाती है, जुड़ जाएगी। ये आपको पता होना चाहिए, आपने रूल पढ़ा होगा। तो यहाँ पर मैं देखेंगे माइनस तीन माइनस तीन माइनस तीन और यहाँ पर सात, देखो m plus one, m plus one और फाइव है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या है, एम प्लस वन और प्लस में फाइव और बराबर सात है। तो देखिएगा ये कितना हो जाएगा, ये पाँच और ये कितना छः हो जाएगा, ये सात हो जाएगा। तो एम दोस्तों कितना हो जाएगा, सात में से छः गया कि एक बचेगा, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। और ये प्रीवियस ईयर का पेपर है। जैसे यहाँ पर देखिए लोकसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में बीजेपी ने कितनी सीटें, यानी कि तीन सौ तीन सीट जीती, यानी कि ये करंट अफेयर का पहले का सवाल पूछा गया है। यहाँ पर देखो एक बड़ी एक बड़ी इकाई, एकल इकाई बनाने के लिए संयुक्त छोटी रासायनिक इकाइयों को एक श्रृंखला को क्या कहते हैं, तो पॉलीमर कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं, पॉलीमर कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, स्वतः दहन किस रख किस पदार्थ में स्वभाव है, फास्फोरस होता है ना, फास्फोरस, उसके अंदर जो है स्वतः दहन, यानी दोस्तों खुद ही वह दहन हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, किस दिन पूरी पृथ्वी पर रात व दिन बराबर होते हैं, तो 21 मार्च और 23 दिन को जो है रात व दिन जो है बराबर होते हैं।
एक पेट, जो पेट होता है ना दोस्तों, पेट क्या होता है, एक पॉलिस्टर है। पेट क्या होता है, पॉलिस्टर है, ठीक है, ध्यान रखना। <clears throat> ग्लोबल वार्मिंग का कारण है, ग्लोबल वार्मिंग का कारण क्या होता है, गवर्नमेंट यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है ना, C O two, C O two gas जो है ग्लोबल वार्मिंग का कारण होता है दोस्तों, ये ध्यान रखना है, ठीक है। जिसने, किसने 1922 में महा महालवारी प्रवाणी यानी प्रणाली तैयार की, तो होल्ट मैकेंजी ने तैयार की थी, ध्यान रखना। और देखिए फिर से एक प्रश्न मैथ्स का प्रश्न है, चलिए कुछ नई बात दोस्तों, इस प्रश्न को भी हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो x minus one, x plus x plus y, y minus z, y plus z, z minus x, z plus x, ये प्रश्न पूछे गए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों करना क्या है, यहाँ पर देखो ये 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 प्लस। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन, तो दोस्तों आप अभी डाउनलोड करें। आपको जो गूगल में प्ले स्टोर पर जाके सर्च करना है success study. दोस्तों क्या सर्च करना है, हमारे चैनल का नाम सर्च करना है success study. और यहाँ पर दोस्तों आप हमारे एप्लीकेशन को दोस्तों इस तरीके डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर जो है डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, अपडेट की जगह आपको जो यहाँ से जो है इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। और दोस्तों इंस्टॉल कर लीजिए, यहाँ पर जो है सारे जो है नोट्स वगैरह, क्विज वगैरह आप सब कुछ यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी डाउनलोड करें हमारे ऐसे एप्लीकेशन को। दोस्तों एप्लीकेशन को जरूर से डाउनलोड करें, लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और यहाँ से दोस्तों आप अपना रिव्यू भी जरूर दें, क्या दे दोस्तों, रिव्यू जरूर कर दीजिएगा और 5 स्टार जरूर दे दीजिएगा। Thank you दोस्तों। ये माइनस का वाई, ये देखो ये प्लस का है, ये माइनस का, आपने पढ़ा होगा एक फार्मूला, यानी ए प्लस बी और आपने ए माइनस बी, बीजी गणित के अंदर पढ़ा था। जब ऐसा होता तो यहाँ पर क्या होता है, A square minus B square, ये फॉर्मूला आपने पढ़ा था, ये समीकरण आपने पढ़ लिया होगा। तो इस समीकरण को इंप्लीमेंट करो। देखो यहाँ पर एक्स का प्लस का है या माइनस का है, या माइनस का है प्लस का है, तो मैंने कहा ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर, यहाँ प्लस है बीच में प्लस लिखा, देखो वाई स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर देखो माइनस का जेड है, यहाँ प्लस का जेड, तो वाई स्क्वायर माइनस का जेड स्क्वायर, यहाँ पर देखो जेड स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर। अब देखो, अब ध्यान से समझना दोस्तों, ध्यान से यहाँ पर लगाना वापस से, यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है, ये प्लस का एक्स है, ये माइनस का दोस्तों एक्स कट जाएगा, ये माइनस का वाई स्क्वायर है, यहाँ पर प्लस का वाई स्क्वायर कट गया, ये माइनस का जेड स्क्वायर, यहाँ प्लस का जेड स्क्वायर, कुछ नहीं बचा दोस्तों, टन टन बाई, यानी दोस्तों जीरो बचा, टन टन गोपाल कुछ भी नहीं बचा दोस्तों, option A is the correct answer. तो इस तरीके से क्वेश्चन को किया जाना संभव है। और देखिएगा नेफ्थलीन गोलियों का उपयोग कीटों को भगाने के लिए किया जाता है, कौन से, यानी कि दोस्तों जो कोलतार से यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक ग्राफ जो लगातार समय के साथ बदलाव को दर्शाता है क्या कहलाता है, तो जो होता है वह रेखीय ग्राफ होता है, लाइन ग्राफ होता है। जैसे मैंने कहा दोस्तों मान लीजिए कोई ऐसे पहले ऊपर चढ़ा फिर नीचे आया, यानी कि इसका जो एनालिटिक्स होता है वो गिरता रहता है, ठीक है, ऊपर नीचे होता रहता है। तो यहाँ पर आप प्रश्न देखिएगा, सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप इन सभी को देख लीजिएगा और ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, अब की बार भी संभावना है कि पूछे जा सकते हैं। भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय, देखो एक होता देशांतर विश्वास यानी कि दे, दे, यहाँ पर जो देशांतर विस्तार और अक्षांशीय जो विस्तार है उसके बारे में पूछा गया। तो यहाँ पर देखो आठ डिग्री चार उत्तर अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ये ध्यान रखना, ये भी प्रश्न काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। एक रासायनिक प्रक्रिया जिसमें एक पदार्थ ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया करके ऊर्जा को छोड़ता है तो वह दहन कहलाता है, वह दोस्तों कंबस्टन कहलाता है। यहाँ पर ध्यान रखना दोस्तों, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है और एंटीबॉडीज, एंटीबॉडी वगैरह, ठीक है, ये ध्यान रखना। समलंब क्षेत्रफल, ये क्षेत्रफल निकालना, फॉर्मूला लगाकर आपको आंसर बहुत ही सिंपल से आ जाएंगे। आपको दोस्तों पूरा का पूरा पेपर सॉल्यूशन हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। एप्लीकेशन दोस्तों आप जरूर डाउनलोड करें, एप्लीकेशन की लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक कोशिका विभाजन के दौरान क्या होता है, मुर्गी का अंडा कौन सा है वगैरह वगैरह बताना। उत, यानी कि उत्तल बहुभुज जिसकी सात भुजाएं हैं उनके कोणों का दोस्तों भी प्रश्न बहुत सारे, यानी कि अस्सी प्र, नब्बे प्रश्न है। अब नब्बे प्रश्न को सॉल्व करना इस वीडियो के अंदर बहुत ही मुश्किल होगा, लेकिन दोस्तों बड़ा वीडियो हो जाएगा, इसलिए दोस्तों मैं थोड़े बहुत प्रश्न बताएं, लॉजिक्स मैं आपको बताता रहूँगा और बाकी मैंने आंसर की तो आपको वैसे ही अपलोड कर दी। देखो ये आपको गुणनखंड बनाना, ए माइनस ए बी इनका गुणनखंड निकालनी बस, यानी कि फैक्टर करना आपको, फैक्टरीज में करना है। और यहाँ पर जो है कितना खाएगा वगैरह वगैरह। एक थोड़ा बारह दिन में अठारह खाता है तो नौ दिन में कितना खाएगा दोस्तों, बारह इंटू अठारह कर लो और नौ कर लो दोस्तों, दो हो जाएगा। चॉइस वगैरह ऐसे कुछ आंसर आपके, ये अलग तरीका है आंसर निकालने का। आप सिंपल मैं ट्रिक्स बता देता हूँ आपको। अगर आपने अभी तक हमारे एप्लीकेशन का कोर्स परचेस नहीं किया है दोस्तों, निन्यानवे रुपये के अंदर आपने नहीं परचेस किया तो परचेस कर लीजिए। हमने पूरा कोर्स बना रखा मैट का, मैट के कोर्स को आप जरूर से बाई करें, ठीक है। यहाँ पर देखो अनुपात चार अनुपात पच्चीस का प्रतिशत कितना होगा, देखिएगा परसेंटेज का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना सौ से, तो मैंने कहा चार बट्टा पच्चीस, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर करना नहीं, चार बट्टा पच्चीस, भाई देखो अनुपात का मतलब क्या आता है भाई, जैसे मैंने कहा दो अनुपात एक, तो मतलब दो एक के बट्टे में है। चार अनुपात पच्चीस का मतलब क्या था, मतलब चार पच्चीस के बट्टे में है। अब बट्टे इसको सौ से मल्टीप्लाई करा दीजिएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस सौ के सौ, अब चार को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार चौक सोलह आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये सारे प्रश्न आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं आपको पूरा का पूरा पेपर मैंने आपको आंसर किया आपको बना के दे दी दोस्तों, ठीक है। तो देखिएगा एक वर्ग के विकर्ण कितने होते हैं, वो होते हैं वगैरह वगैरह बताना है। सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर आपको घनमूल बताना है, स्क्वायर करना उसका। और दोस्तों अगर आपने हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड कर लीजिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Success study के नाम से एप्लीकेशन है, डाउनलोड कर लें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये सारे के सारे आंसर मैंने आपको बता रखे हैं, सभी के पेपर का सॉल्यूशन कर रखा है। हरियाणा में पेट्रोलियम परिष्करणी दोस्तों रिफाइनरी कहाँ पर है, पानीपत के अंदर है। तो पॉलीथीन पीवीसी का उदाहरण कौन सा, थर्मोसेटिंग जो प्लास्टिक होता है उसके बारे में बताया गया, ठीक है। अदिति वगैरह बताना है। और यहाँ पर दोस्तों चित्र में बताना, देखिएगा आपतित किरण है, परावर्तित किरण है, निरापद मासिस में प्रयुक्त कौन से होते हैं, ठीक है। सर्वाधिक गर्म कौन सा, गर्म ग्रह कौन सा है, सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह तो शुक्र जो है वो सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह हो जाएगा, ठीक है।
आपतित प्रकृति, उष्मीय मान का सही मात्रक कौन सा है वगैरह वगैरह। वास्तव में काला सोना किसे कहते हैं? पेट्रोलियम को कहते हैं। और ये सभी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तेलुगु भाषियों के हित बारे में बताना है, ठीक है। कृष्णा गोदावरी नदी यहाँ पर बताना है और इसमें आपको बताना है सुमेलित करना है, सुमेलित करना है प्रश्न आपको दे रखा है, ठीक है। और इंडियन सोसाइटी को सुधारने के लिए ब्रिटिशों ने कौन सा निर्णय लिया था? अल्बर्ट बिल का कब पेश किया गया और किसके अनुसार धारावी वगैरह बताना। ये आपको जो है इसमें स्थानांतरित कृषि होती है यानी कि झूम कृषि होती है वगैरह बताना आपको। और निम्नलिखित में से कौन सी पानी संबंधी बीमारी नहीं है? हैजा हो जाएगी। और ये सारे प्रश्न आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और एनटीएससी के लिए जो एनएमएस का जो मैट का कोर्स है उसे परचेस कर लीजिए सिर्फ निन्यानवे रुपये के अंदर दोस्तों। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। अभ्रक किस प्रकार तो ये जो है अधात्विक खनिज होगा। भारत में कौन सा स्थान दुनिया के सबसे बेहतरीन में था? राजहरा हिल्स हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। और ब्रिटिश वगैरह सारे प्रश्न आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, ठीक है दोस्तों। ये देखिएगा 180 प्रश्न है। इंडोनेशिया ने बांडुंग के सम्मेलन में विश्व को कितनी यानी कि उनतीस इसके अंदर बताया था शामिल हुए थे। तो इस तरीके से ये प्रश्न हमने बताए हैं। तो कहने का मतलब दोस्तों एनटीएससी के जो सेट के पेपर है, सेट के पेपर यानी कि 80 प्रश्न थे, तो यहाँ पर यानी कि पूरा मैट का पेपर और पूरा सेट का पेपर दोस्तों सॉल्व कर लिया है। 180 प्रश्न के आंसर की मैंने बताए हैं। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, जिससे कि आपको ऐसे ही वीडियोस मिल सके, ऐसे ही कंटेंट मिल सके दोस्तों। दोस्तों बता दूं कि अगर आपने अभी तक एनएमएस की हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड कर लीजिए। नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर आप कोर्स परचेस कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, ठीक है। एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि सभी के साथ ये क्लास जो है शेयर हो सके, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।